शालोम एवरीवन तो कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। मेरा नाम है मेनका और मेरे चैनल @menkaforcraft में आप सभी का स्वागत है। तो आज की वीडियो में मैं मैं ये सिखाऊंगी कि किस तरीके से हम अपने रेंट के रूम को सुंदर बना सकते हैं, अच्छा बना सकते हैं, उसको हम एक नया लुक दे सकते हैं, क्योंकि बहुत से लोग रेंट पर रहते हैं और रेंट के रूम में बहुत सी सुविधाएँ नहीं दी जाती हैं, जैसे अच्छी अलमीरा वगैरह नहीं दी जाती, उनमें ग्लास वगैरह लगाकर नहीं दिया जाता। तो आज की वीडियो खासकर उन्हीं लोगों के लिए है। तो चलो बिना देरी किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो देखिए ये वो अलमीरा है। अधिकतर रेंट के रूम में इसी टाइप की होती है, सीधी साधारण सी सिंपल सी, कोई ग्लास वगैरह नहीं। इस सिंपल साधारण सी अलमीरा को मैं इस कागज़ की मदद से अच्छी तरीके से कवर कर लूँगी। आप अपने मनपसंद का कोई भी कागज़ ले सकते हैं। तो देखिए मैंने इसको यहाँ पे अच्छे तरीके से पूरा कागज़ इसके ऊपर चढ़ा लिया है, ऊपर नीचे सब जगह खूब अच्छे से मैंने चढ़ा लिया है। और ये जो साइड में जगह बच गई है, मैंने यहाँ पे फ्रिज रख दिया है अपना, अच्छा लग रहा है यहाँ पे साइड में फ्रिज। तो देखिए अब ये जो चौड़े चौड़े इसके रैक हैं, ये कम स्पेस है इसमें, तो मुझे ज़्यादा सामान रखना है तो ज़्यादा स्पेस करना है, तो मैं एमडीएफ बोर्ड की मदद से इसमें रैक बना लूँगी अच्छी तरीके से, दो तीन रैक टाइप की बना लूँगी और बीच वाली में भी बना लूँगी, सेम यही कागज़ चढ़ा कर देखिए इस टाइप से, और इसको मैं इसके अंदर लगा दूँगी। तो देखिए ये इसमें लग जाएगा तो बिल्कुल लगेगा कि ये इसी में लगा हुआ है, बना हुआ है, इतना ज़्यादा पता नहीं चलता कि हमने इसे अलग से बना के लगाया है। अब ये साइड के उसके लिए सपोर्ट के लिए मैं एमडीएफ बोर्ड को थोड़ा और काट के सपोर्ट के लिए इसके नीचे फिर से लगा दूंगी। देखिए यहाँ कोने पे, ताकि कोई भी सामान रखे तो ख़राब ना हो। आप मोटे गट्टे, आप मोटे गत्ते का भी इसमें बना सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि एमडीएफ बोर्ड ही आप इसमें लगाएं, तो आप गत्ते का भी बना सकते हैं। तो देखिए मैं नीचे भी लगा लूँगी इस टाइप से। तो ये काफ़ी अच्छा लग रहा है और हमें बहुत ज़्यादा स्पेस भी मिल गया है चीज़ों को अलग-अलग पार्ट में रखने के लिए। अब इसमें धूल मिट्टी वगैरह ना जाए और ये ग्लास वाला लुक भी दे, तो मैं ये वाली पन्नी इसके ऊपर चढ़ाऊंगी। ये आपको फ़्लिपकार्ट पे मिल जाएगी। मैंने 400 कुछ की ऑर्डर करी थी, मुझे सात-सात फिट के ये 3 पर्दे मिले हैं, तो बहुत अच्छे हैं ये और इनकी चौड़ाई भी बहुत ज़्यादा है। अब मैं इसको इसके ऊपर लगा लूँगी इस तरीके से। आप चाहें तो इसे चारों ओर से बंद भी कर सकते हैं या फिर खुला भी रख सकते हैं, मट्टी नहीं जाएगी ज़्यादातर। तो ये अब इस तरीके से हो गया है, तो हम इसको ऊपर करके पहले इसमें सामान अपना ट्रांसफ़र कर लेते हैं, तब उसके बाद हम इसको बंद करेंगे अच्छे से। तो देखिए धीरे-धीरे मैं इसमें सामान ट्रांसफ़र करती जा रही हूँ।
और ये अच्छी लग रही है। कैमरे में इसका थोड़ा लुक है इस टाइप का आ रहा है, अंधेरे अंधेरे टाइप का और बहुत डार्क, बट ये सामने से बहुत ही ज़्यादा प्यारी लग रही है, अच्छी लग रही है और रियल लग रही है। कोई भी नहीं बोल रहा है कि ये मतलब बनाई नहीं गई है Diy करके, ऐसा लग रहा है कि ये पहले से ही बनी हुई थी। ये इतनी अच्छी लग रही है सामने से। तो ज़रूर से आप भी ट्राई करें अपने घर में इसको और चीज़ों को सजाएं, अच्छी अच्छी चीज़ों को सजाएं इसके अंदर इस टाइप से ट्राई करके। ये बहुत प्यारा लग रहा है, बहुत एक यूनिक सा लुक दे रहा है। तो देखिए बहुत ही अच्छा हो गया। अब हम इसको ढक देंगे अच्छी तरीके से और चारों साइड से इसको बंद कर देंगे। ये मैंने छोटे-छोटे मिनी प्लांट बनाए थे, इनको भी मैं इसी में रख दूंगी। तो देख सकते हैं मैंने सारा सामान रख लिया है, जो जो भी मेरे पास था मतलब वो सारा मैंने इसमें ट्रांसफ़र कर दिया। ये बहुत अच्छा लग रहा है, काफ़ी अच्छा और यूनिक सा लुक दे रहा है। तो चलो फेस टू फेस बातें करते
आई होप आप सभी को वीडियो अच्छी लगी है, मेरा समझाने का तरीका अच्छा लगा है और एक एक चीज़ आपको समझ में आई है अच्छे तरीके से। और अगर समझ में आया है, वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को शेयर करें उन लोगों के पास जो रेंट पर रहते हैं और ऐसी प्रॉब्लम को फेस करते हैं। और आने वाले समय में मैं आपको और भी ज़्यादा चीज़ों को डेकोरेट करने के बारे में बताने वाली हूँ, खासकर उन लोगों को जो रेंट पर रहते हैं और जो अपने घर में भी रहते हैं उन लोगों को भी मैं ये सब चीज़ें बताने वाली हूँ, सिखाने वाली हूँ। तो मेरे चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाले टाइम में मेरी हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलने वाली होने पाए। और वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को भी लाइक कर दें। चलो तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, God bless you all of you.